नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं ALPINE CLASSES। दोस्तों CUET का रिजल्ट आ गया है और बहुत सारे बच्चे परेशान हैं कि सर ये रिजल्ट में जो आया हुआ है, नॉर्मलाइज स्कोर जो करके आया हुआ है और जो PERCENTILE है उसका क्या मतलब है। तो आपको हम बता दें कि पहले तो यहाँ पे आपको रिजल्ट कैसे देखना है, C U T dot samarth dot A C dot in पे जाके आप अपना यहाँ पे लॉगिन करोगे, ठीक है ना। उसके बाद लॉगिन करने के बाद यहाँ पे आपका आ जाएगा एप्लीकेशन का जो रहेगा और एडमिट कार्ड का, और यहाँ पे रिजल्ट है, ठीक है ना। नीचे भी है आपका, आप किसी पे भी क्लिक करोगे, जैसे यहाँ पे आप क्लिक एडमिट कार्ड पे मैंने क्लिक कर दिया तो यहाँ पे आप स्कोर कार्ड पे क्लिक क्लिक करोगे तो आपका यह इंटरफेस ओपन हो जाएगा, ठीक है ना। अब यहाँ पे देखिए PERCENTILE स्कोर दे रहा है और फिगर में दे रहा है नॉर्मलाइज स्कोर करके, ठीक है। ये होता क्या है आपको हम एक अलग से वीडियो में बता देंगे, पहले आप नॉर्मली समझ लीजिए। PERCENTILE का मतलब ये होता है कि आपका जो मार्क्स है ना और किसी दूसरे आपके पीछे कितने लोग हैं उससे ज्यादा कितना है, ये होता है PERCENTILE स्कोर। जैसे सपोज करते हैं अब दो, आपने दो फेज में एग्जाम दिया, फेज वन और फेज टू में। तो फेज वन में मान लेते हैं हाईएस्ट स्कोर 200 में से 150 आया, तो 200 में से 150 जो मार्क्स आएगा उसका आएगा 100 PERCENTILE। और सेकेंड फेज में जो था उसका 200 में से 120 ही मार्क्स आया, सपोज करते पेपर टफ हो गया, 120 मार्क्स आया, उसका भी PERCENTILE 100 ही होगा। इससे आपका स्कोर क्या होता है कि जिसका पेपर सिंपल है, जिसका पेपर टफ है, उसको इक्वल कर दिया जाता है नॉर्मलाइज स्कोर के जरिए, ठीक है ना। फिर जितना मार्क्स आपने फेज वन में आपने एग्जाम दिया होगा तो फेज टू का नहीं दिया होगा, तो फेज वन के अकॉर्डिंगली फेज टू में आपका कितना मार्क्स आना चाहिए उसको ऐड करके दोनों का एवरेज निकाल लेते हैं, होता है नॉर्मलाइज स्कोर, जिसको NTA स्कोर बोलते हैं, ठीक है ना। यही जो नॉर्मलाइज स्कोर होगा इसी स्कोर को काउंट किया जाएगा यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेने के लिए, ठीक है ना। तो आप कैसे ये स्कोर कैलकुलेट करेंगे, PERCENTILE क्या होता है, आपको घबराने की जरूरत नहीं है। और इनका जो आया है, जो मैं रिजल्ट आपको शो कर रहा हूं, इनका चांसेस है बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी में होने का, ठीक है ना। वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। Thank you so much.